नमस्कार साथियों, स्वागत, वंदन, अभिनंदन। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे mango आम के ऊपर। तो आम में हम चर्चा करेंगे कि जो JRF की जो परीक्षा होती है horticulture की, उसमें आम पर जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाते हैं उनको हम देखेंगे। इस वीडियो में हमने JRF Horticulture में पूछे गए लगभग सभी प्रश्नों को कवर किया है। इसके साथ साथ जो राजस्थान पीएससी की जो एग्ज़ाम होती है एग्रीकल्चर से रिलेटेड, उनमें जो है आम पे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, एमपी व्यापम की जो एग्ज़ाम होती है उनमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं आम पे रिलेटेड, जैसे MPPAT या जो join Entrance एग्ज़ाम होती है एमपी में, उनमें जो आम पर क्वेश्चन पूछे गए उन सभी को इस वीडियो में हमने चर्चा की है। तो वीडियो को स्किप ना करें, अंत तक देखें और वीडियो अगर पसंद आए तो उसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। Mango, तो mango को king of fruit के नाम से भी जाना जाता है। आम को king of fruit के नाम से भी जाना जाता है। आम को king of fruit के नाम से भी जाना जाता है। ओके, आम को king of fruit के नाम से भी जाना जाता है और इसी को national fruit of India भी कहा जाता है। आम को ही national fruit of India भी कहा जाता है। ये हमारा इस वीडियो का पहला पार्ट है mango के ऊपर, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाता है इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में बनाया है। तो वीडियो को अंत तक देखें। सबसे पहले आम का बॉटनिकल नेम, तो आम का जो बॉटनिकल नेम है वो है मेंजीफेरा इंडिका। आम का जो वानस्पतिक नाम है वो है मेंजीफेरा इंडिका। ये क्वेश्चन पूछा गया था MPPAT 2019 में। उसके बाद है फैमिली, तो आम की जो फैमिली होती है वो होती है एनार्कार्डेसी। आम की जो फैमिली होती है वो एनार्कार्डेसी। इस क्वेश्चन को भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। ओरिजिन, तो आम का जो ओरिजिन है वो है साउथ ईस्ट एशिया या Indo Burma, south east Asia या इंडो बर्मा। आम के जो क्रोमोसोम नंबर है टू एन बराबर चालीस और जो बेसिक क्रोमोसोम नंबर है वो है एक्स बराबर टेन। आम के जो क्रोमोसोम नंबर है वो चालीस होते हैं और जो बेसिक क्रोमोसोम नंबर है आम के वो है ten. It is called king of fruit and bathroom fruit. आम को king of fruit और बाथरूम फ्रूट के नाम से भी जाना जाता है। The mango is symbol of love in India. Bharat में आम को प्यार के प्रतीक के रूप में भी जाना जाता है। Mango is the national fruit of India. आम को भारत का राष्ट्रीय फल भी कहा जाता है और ये ये आम जो national fruit of India है ये JRF 2007 और एमपी की जो RHEO एग्ज़ाम हुई थी 2016 में उसमें इसको पूछा गया था, national fruit of India. Next आता है leading Indian state in area and production of mango is Uttar Pradesh. Bharat में अगर सबसे ज़्यादा एरिया और प्रोडक्शन की बात करें तो वो सबसे ज़्यादा होता है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में एरिया भी सबसे ज़्यादा है आम का और प्रोडक्शन भी सबसे ज़्यादा होता है। ये क्वेश्चन भी JRF में पूछा गया है। It is the most important commercial grow fruit crop of the country.
हमारे देश में जो सबसे ज़्यादा जो फलों की खेती की जाती है उसमें सबसे ज़्यादा अगर किसी फल की खेती की जाती है तो वो है आम, और आम को सभी लोग पसंद भी करते हैं। The ideal ratio between edible and non edible matter in mango is two to three. जो खाने योग्य भाग और जो अयोग्य भाग है उनका जो रेशो है वो है दो से तीन। ये क्वेश्चन भी जे आर एफ दो हज़ार आठ में पूछा गया था। Flower bud differentiation in mango take place in October और नवंबर। आम में जो फ्लावर बड डिफ्रेंशिएशन होता है वो जनरली होता है अक्टूबर और नवंबर में। Mango pulp is preserve by sugar. जो mango पल्प है उसको शुगर के द्वारा प्रिजर्व किया जाता है। ये क्वेश्चन भी जे आर एफ दो हज़ार पाँच में पूछा गया था कि mango पल्प को किसके द्वारा प्रिजर्व किया जाता है। It is rich source in vitamin A and C. आम का जो फल है वो विटामिन ए और सी का अच्छा स्रोत है। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो आम का फल है वो उसमें कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो आम के फल में ए और सी दोनों पाए जाते हैं। Commercial propagation method of mango, तो जो कॉमर्शियल प्रोपगेशन मेथड है आम की वो है विनियर ग्राफ्टिंग और इनार्चिंग। विनियर ग्राफ्टिंग और इनार्चिंग इन दोनों के द्वारा आम में प्रोपगेशन होता है। विनियर ग्राफ्टिंग और इनार्चिंग दोनों के द्वारा आम में प्रोपगेशन होता है। द टाइप ऑफ फ्लावर, तो जो टाइप ऑफ फ्लावर की बात की जाए तो आम में मेल और हर्माफ्रोडाइट दोनों प्रकार के फ्लावर पाए जाते हैं। मेल और हर्माफ्रोडाइट दोनों प्रकार के फ्लावर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इन्फ्लोरेसेंस टाइप। तो जो आम का इन्फ्लोरेसेंस होता है वो पेनिकल प्रकार का होता है। आम का जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो होता है पेनिकल प्रकार का। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। एंथेसिस टाइम, तो जो आम में एंथेसिस टाइम होता है वो होता है अर्ली मॉर्निंग। आम में जो एंथेसिस होता है वो अर्ली मॉर्निंग होता है। टाइप ऑफ पोलिनेशन, तो आम का जो में जो पोलिनेशन होता है वो होता है क्रॉस पोलिनेशन, और जो पोलिनेटिंग एजेंट है जिसके द्वारा पोलिनेशन होता है वो है हाउस फ्लाई। आम में जो पोलिनेशन होता है वो हाउस फ्लाई के द्वारा होता है। ये क्वेश्चन भी जे आर एफ एग्जाम में पूछा गया है। टाइप ऑफ फ्रूट की बात की जाए तो आम का जो फ्रूट टाइप होता है वो ड्रूप या स्टोन प्रकार का होता है। ड्रूप या स्टोन प्रकार का इसलिए होता है कि इसकी जो गुठली होती है वो काफ़ी कठोर होती है और वो एक आवरण से ढकी होती है जिसे स्टोन कहा जाता है। द इडेबल पार्ट, तो जो आम का जो इडेबल पार्ट है वो है मेसोकार्प। जो स्टोन और जो छिलका है उसके बीच का जो हिस्सा है उसको मेसोकार्प कहा जाता है और इसी को आम के फल में खाया जाता है। इसी हिस्से को हम खाते हैं। तो आम का जो खाने खाए जाने वाले योग्य भाग है वो है mesocarp. Mango fruit is utilized at all stages of its development both immature और मैच्योर। आम की जो सारी अवस्थाएँ उन सभी को खाया जा सकते हैं, चाहे वो कच्ची हो या पक्की अवस्था, दोनों अवस्था या सभी अवस्थाओं को आम की खाया जा सकता है। Mango can be grow under both tropical and sub tropical climate. आम को ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट दोनों में आसानी से उगाया जा सकता है। The temperature between 24 and 27 is ideal for its cultivation. जो इसकी कल्टीवेशन के लिए जो उपयुक्त तापमान है वो है 24 से 27 degree. Ideal soil for mango is loamy, alluvial, well drain और good drainage preferable for its better establishment. आम की जो खेती के लिए जो मृदा होती है वो होनी चाहिए अच्छे जल निकास वाली, लोमी, एलिवियल और जिसमें अच्छा सा ऑर्गेनिक मैटर हो। अब आइडियल पीएच की बात किया है तो कुछ बुक में आइडियल पीएच दिया है साढ़े पाँच से साढ़े सात और कुछ बुक में जो आइडियल पीएच दिया गया है वो है साढ़े छः से आठ। और इसको जो पीएच है वो स्लाइटली एसिडिक होना चाहिए, मतलब हल्का अम्लीय, इसमें जो पीएच माने वो हल्का अम्लीय होना चाहिए। अब सबसे पहली जो प्रोपोगेशन की मेथड आती है वो आती है इनार्चिंग। सबसे पहली जो मेथड है वो है इनार्चिंग। तो इनार्चिंग क्या होती है? It is one of the most widely practiced method of grafting. One can get a big size plant, जिसमें क्या है जो प्लांट है वो बिग साइज का होता है, जो मदर प्लांट है वो, और उसके पास हम रूट स्टॉक को लाते हैं और यहाँ अपन इसकी ग्राफ्टिंग कराते हैं। जब ग्राफ्ट यूनियन सक्सेस हो जाता है तो मदर प्लांट से इस प्लांट को डी अटैच करके अलग कर लिया जाता है। मदर प्लांट से इस प्लांट को अलग करके डी अटैच कर दिया जाता है। नेक्स्ट आता है विनियर ग्राफ्टिंग। नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो है विनियर ग्राफ्टिंग। नेक्स्ट जो हमारा है वो है विनियर ग्राफ्टिंग। विनियर ग्राफ्टिंग लगभग इसका जस्ट उल्टा है, क्योंकि विनियर ग्राफ्टिंग और इसको ही साइड ग्राफ्टिंग के नाम से भी जाना जाता है। विनियर ग्राफ्टिंग को ही साइड ग्राफ्टिंग भी कहा जाता है। This can be utilized for preparing a grafted plant material और in situ grafting for root stock which are already planted. Inarching में क्या था कि जो मदर प्लांट है वो प्लांटेड था और उसके बाद अपन रूट स्टॉक को ले आते हैं, जबकि इसमें इनार्चिंग में जो रूट स्टॉक है अगर वो ऑलरेडी हमारा प्लांटेड है कहीं तो उस तो मदर प्लांट से हम जो शांकुर डाली है उसको लेके आते हैं सियान को और इस पे अपन ग्राफ्ट कराते हैं। नेक्स्ट आता है एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग। नेक्स्ट है एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग। नेक्स्ट जो है एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग। एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग क्या होता है या इसको स्टोन ग्राफ्टिंग भी होता है। This methods is widely practised in the Konkan region of Maharashtra. इसी क्वेश्चन को पूछा गया था कि इंडिया में कौन से स्टेट में एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग का यूज़ किया जाता है, तो जो महाराष्ट्र है उसमें एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग का यूज़ किया जाता है। In germinated seedling eight to fifteen days old are use for grafting. इसमें जो सीडलिंग है वो लगभग आठ से दस दिन पुराना होता है, उसका उपयोग करते हैं। और इसके साथ जो नया प्लांट लगा है जो 10 से 15 दिन का है उसके साथ अगर स्टोन भी लगा है तो इसलिए इसको स्टोन ग्राफ्टिंग, एपिकोटाइल ग्राफ्टिंग भी बोला जाता है। Planting spread from July to December. जो प्लांटिंग टाइम है आम को लगाने का वो है July to December. Mango is normally planted at seven to ten metre. आम की जो पौधे से पौधे और रो से रो की जो दूरी है वो लगभग 8 से 10 मीटर रखी जाती है। In North India mango variety Amrapali for high density planting with spacing 2.5 into two point five metre. जो उत्तरी भारत में जो आम्रपाली वेराइटी है उसको दो गुणित दो दशमलव पाँच इंटू दो दशमलव पाँच मीटर पर भी हाई डेंसिटी प्लांटिंग में लगाया जा सकता है। The most popular method for mango planting is square system. आम की जो सबसे ज़्यादा प्लांटिंग के लिए जो मेथड यूज़ की जाती है वो वर्गाकार विधि यूज़ की जाती है और इस क्वेश्चन को MPPAT 2018-19 दोनों में पूछा भी गया है। The North Indian cultivar are alternate bearer where South Indian ones are generally regular. जो भारत, उत्तर भारत की जो वेराइटी होती है वो उनमें एकांतर फलन होता है और जो दक्षिण भारत की वेराइटी है उनमें वो वर्ष प्रतिवर्ष फल देती रहती है, उनमें एकांतर फलन नहीं होता, वो रेगुलर बेरियर होती है। In mango emerge of a new flesh stimulatingly with fruiting और immediately after harvest is indicated to regular bearer. अगर हार्वेस्टिंग के तुरंत बाद या हमने जो फल हार्वेस्ट किया उसके बाद न्यू फ्लैश निकल आता है तो यह इंडिकेटेड करता है कि जो आम का हमारा जो पौधा है वो नेक्स्ट ईयर भी हमें फलन देगा। The polyembryonic mango Vilai Columban when use a root stock in part of dwarfing in Alphonso. Alphonso में ड्वार्फिंग रूट स्टॉक के रूप में विलाई कोलंबन का यूज किया जाता है। There are two type of mango variety. Most of the South Indian varieties are polyembryonic and thus give true type seed. जो साउथ इंडियन वेराइटी है वो जनरली पॉलीएम्ब्रियोनिक होती है। पॉलीएम्ब्रियोनिक क्या होता है, जब एक ही सीड से एक से अधिक पौधे निकलते हैं तो उसे पॉलीएम्ब्रियोनिक कहा जाता है। जबकि जो नॉर्थ इंडियन वेराइटीज़ हैं वो मोनो एम्ब्रियोनिक होती है। मोनो एम्ब्रियोनिक होती है मतलब कि उनमें केवल एक ही पौधा निकलेगा, उसमें एक सीड से दो पौधे नहीं निकलेंगे। अगर वो पॉलीएम्ब्रियोनिक है तो एक सीड से दो पौधे निकलते हैं। In mango expression of skin colour is genetically controlled by single dominant gene. जो एम आम का जो स्किन कलर है उसको वो किसके द्वारा कंट्रोल होता है, तो जो सिंगल डोमिनेंट जीन है उसके द्वारा आम का जो कलर है वो कंट्रोल होता है। ये भी जे आर एफ दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार आठ में पूछा गया था कि जो कलर है वो किसके द्वारा कंट्रोल होता है, तो सिंगल डोमिनेंट जीन के द्वारा कंट्रोल होता है।
In mango only 0.1% flower set fruit and reach up to maturity. आम में केवल जितना जितने फूल आते हैं उसके लगभग जीरो दशमलव एक प्रतिशत फ्लावर ही उसकी जो मैच्योरिटी है वहाँ तक टिक पाते हैं। ये RHEO 2013 में पूछा गया था। NAA 20 ppm is sprayed at flowering to increase the fruit retention. जो NAA growth regulator उसका बीस प्र-, बीस पीपीएम का स्प्रे फ्लावरिंग स्टेज में फ्रूट, फ्रूट जो रिटेंशन है उसको बढ़ाने के लिए किया जाता है। Application of प्लूक्लो, fluclobutrazola at the rate 10 gram for non bearing trees during first fortnight of September will be induced flowering and fruit set yield during off year or soil drenching with butacrozole 2 litre per tree induced flowering during off year. जो पेक्योबुटाजोल है उसका उपयोग जो ऑफ ईयर सीजन है उसमें फ्लावरिंग कराने के लिए, उन प्लांट में फ्लावरिंग कराने के लिए इसका, इसका उपयोग किया जाता है। जो अगर जिस साल फलन नहीं होता है तो उस साल अगर 10 ग्राम के हिसाब से इसको स्प्रे करेंगे नॉन बियरिंग प्लांट पे तो उसमें फ्रूटिंग आ जाएगा। Mango malformation can be reduce by spraying NAA। जो mango मालफॉर्मेशन है उसको अगर रिड्यूस करना है तो हमें NAA का स्प्रे करना चाहिए। क्वेश्चन भी JRF में पूछा गया है। NAA is applied to control mango malformation in the month of October. तो कौन से मंथ में अगर NAA को स्प्रे करेंगे तो वो करेंगे अक्टूबर के दौरान। अक्टूबर में NAA को स्प्रे किया जाता है mango मालफॉर्मेशन को रोकने के लिए। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। A serious physiological disorder in mango orchard near brick kiln in black tip. जो ईंट के भट्टे हैं उनके आसपास जो डिसऑर्डर होता है वो आम में जनरली वो होता है black tip. Loss of firmness, loss of firmness in mango fruit during ripening is due to hydrolysis pectin. अगर जो फर्नेस होता है, फर्मनेस आम में, वो किसके द्वारा होता है तो वो अगर पेक्टिन हाइड्रोलाइसिस हो जाता है फ्रूट में तो वो फर्नेस हो जाती है। Little leaf of mango caused by zinc deficiency. आम के जो लिटिल लीफ है वो जिंक के कारण होती है। Ripening of mango commercially done by ethereal. आम की जो कॉमर्शियली राइपनिंग होती है वो इथेरल के द्वारा होती है। Salt resistant root stock of mango, तो कुक्कुरन, नेक्कारे, मुवंदनम ये आम के साल्ट रेसिस्टेंट रूट स्टॉक है, जिसमें कुक्कुरन और नेकारे को कई बार जो JRF और जो BHU की एग्ज़ाम है उनमें पूछा गया है। Jelly seed is physiological disorder है mango, जो जेली सीड है वो आम का ही फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। The minimum specific gravity of mango fruits at the time of harvesting should be 1.01 to 1.02। जो आम की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो एक दशमलव जीरो एक से एक दशमलव जीरो दो के बीच में होती है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। सेप बर्न और sap injury is post harvest physiological disorder of mango. जो सेप बर्न है या सेप इंजरी है ये आम का ही फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। बाकी ये क्या है कि पोस्ट हार्वेस्ट डिसऑर्डर है, ये पोस्ट हार्वेस्ट डिसऑर्डर है। Hot water treatment and vapour heat treatment is recommended for disinfection of fruit fly and stone weevil. आम में हॉट वाटर ट्रीटमेंट और वेपर हीट ट्रीटमेंट जो फ्रूट फ्लाई का इंफेस्टेशन होता है या स्टोन वेविल का इंफेस्टेशन होता है उसको रोकने के लिए किया जाता है। ये क्वेश्चन जो join Entrance एग्जाम है एमपी की उसमें और JRF और राजस्थान की एग्जामों में भी पूछा गया है। Sporophytic self incompatibility is found in mango. आम में जो सेल्फ इनकम्प्लीटिटी पाई जाती है वो पाई जाती है स्फेरोफाइटिक टाइप की। स्फेरोफाइटिक टाइप की सेल्फ इनकम्प्लीटिटी mango में पाई जाती है। Soap nose is physiological disorder of mango. आम जो सोप नोज है वो भी आम का ही फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। Thank you, धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगले पार्ट में हम पढ़ेंगे आम की कुछ महत्वपूर्ण वेराइटीज़। धन्यवाद।